पर अपनी पारी की शिरुवात करने वाली एक्टरस अकान शाह इन दिनों सबसे ज़ादा चर्चाओं में है आगे आने वाले दिनों में आपको अकान शाह की कई सारी फिल्में देखने को मलने वाली है लेकिन फिलाल खबर ये है कि फ्रंट्शिब डे पर अपने पुराने दोस्त योगेश के साथ नजर आई अकान शाह जहां वो अपने नए नए दोस्तों यानि पवन और खेसारी को मिस्किरती नजर आई है अकांशा ने कहा है कि ये उनका पहला friendship day होगा जिस पर वो पवन और खेसारी को भी विश्करेंगी इसके साथ ही अकांशा ने ये भी कहा है कि पवन और खेसारी सचेत हो जाएं क्योंकि अकांशा दोनों से gift लेने वाली हैं सिर्फ इतना ही नहीं अकांशा ने तो ये भी बता दिया है कि खेसारी पवन दोनों अकांशा से बहुत प्यार करते हैं वैल अकांशा जब ऐसा कह रही थी तो उनके चहरी के मुस्कुराहट से साफ साफ बया हो रहा था कि अकांशा को प्यार तो हुआ है लेकिन भोजपुरी इंडोस्री से वो बेशक से आज सिर्फ पवन और खिसारी को अपना दोस्त बता रही हो लेकिन जो जो उनके साथ आगे आने वाली फिल्मों में काम करेगा वो सब अकांशा के दोस्त बन जाएंगे क्योंकि अकांशा कांशा कांशा नेचर ही कुछ इस तरह अच्छल बुला है नेक्स्ट नाइम न्यूज भोजपुरिया से ममता की नपॉट स्टार्ट यूर कारियर विग अज